दोस्तों, इस धरती पर पंक्षियों की कई प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनमें से कुछ पक्षी तो देखने में बहुत ही अनोखे लगते हैं। लेकिन आज आप इस वीडियो में ऐसे पक्षियों के बारे में जानेंगे जिनकी गिनती दुनिया के सबसे सुंदर पक्षियों में की जाती है। तो चलिए जानते हैं दुनिया के पांच सबसे खूबसूरत पक्षियों के बारे में। Number one, golden pheasant. Golden pheasant दुनिया का सबसे सुंदर पक्षी है। यह पक्षी दुनिया के कई देशों में पाया जाता है। इस पक्षी की ज्यादातर आबादी जंगली और पहाड़ी इलाकों में देखने को मिलती है। इस पक्षी के सुनहरे लाल रंग के बालों, इसके रंग बिरंगे पंख और इसकी खूबसूरती के कारण ही इसे गोल्डन फीजेन्टः नाम दिया गया है। गोल्डन फीजेन्टः के शरीर में सबसे सुंदर चीज इनकी पूंछ मानी जाती है। गोल्डन फीजेन्टः की लंबाई साठ से एक सौ पंद्रह सेंटीमीटर होती है और इनका वजन पाँच सौ पचास से सात सौ ग्राम तक हो सकता है। यह पक्षी पत्तियां तथा कीड़े और मकड़ियों को खाना पसंद करता है। Number two, scarlet macaw. ये पक्षी देखने में काफी खूबसूरत होते हैं। इस पक्षी को भारत में तोता भी कहा जाता है, लेकिन यह भारत में पाए जाने वाली आम तोतों की प्रजाति से बिल्कुल ही अलग है। यह दुनिया का दूसरा सबसे सुंदर पक्षी है। इस पक्षी को कई लोग अपने घरों में पालते हैं और यह लोगों की आवाज की नकल करने में माहिर होता है। Number three, flamingo bird. Flamingo bird दुनिया का सबसे सुंदर पक्षियों में तीसरे स्थान पर है। यह पक्षी दुनिया के कई देशों में पाया जाता है। इसका वजन लगभग तीन पॉइंट छह किलोग्राम और इसकी लंबाई चार से पाँच फीट तक होती है। ये पक्षी सफेद और नारंगी रंग के होते हैं, जो दिखने में बहुत सुंदर लगते हैं। ये पक्षी समुद्री इलाकों में रहना बहुत पसंद करते हैं। यही वजह है कि इस प्रजाति के पक्षी समुद्री इलाकों में ही पाए जाते हैं। Number four, hyacinth macaw. इस पक्षी को ब्लू मकाऊ के नाम से भी जाना जाता है। यह तोते की प्रजाति का एक पक्षी है। हाईसिन्थ मकाऊः दुनिया के सबसे खूबसूरत पक्षियों में से एक है। यह पक्षी गहरे नीले रंग का होता है। इस तोते की ज्यादातर प्रजाति उत्तरी ब्राजील में पाई जाती है। Number five, Atlantic puffin. Atlantic puffin Canada और अमेरिका के समुद्री इलाकों में पाया जाता है। इस पक्षी की खास बात यह है कि इसकी चोंच का रंग मौसम के साथ साथ बदलता रहता है। गर्मियों के मौसम में इस पक्षी की चोंच का रंग बिल्कुल लाल हो जाता है। वहीं दूसरी ओर सर्दी के मौसम में इस पक्षी की चोंच का रंग हल्का लाल हो जाता है। यह पक्षी आसमान में उड़ने के साथ साथ समुद्र के गहरे पानी में तैरने में भी माहिर होते हैं। अटलांटिक पफिन को भी दुनिया के सबसे सुंदर पक्षियों में से एक माना जाता है।